वेल्कम टू ओवर चैनल आपका आपी के चैनल में सुवागत है जी हाँ तो आज हम बात करेंगे एक रिक्योट्मेंट से जुड़े नोटिफिकेशन के बारे में जैसा आपके सामने है भारतिय पशुपाल निगम द्वारा रिक्योट्मेंट का नोटिफिकेशन जारी किया गया है पर इसमें अधिकारी पोस्ट के लिए नंबरों पोस्ट के बात करें तो वो है 2248 आवेदन की जो लास्ट डेट है वो है 25 नुवंबर जी तो चलिए करते हैं वीडियो के शुरबार तो अगर आप इस चैनल पे नए है या इस तरह की रगुलर अपडेट चाहते हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं 22 से भी ज़्यादा पदों के लिए नोटिफिकेशन दिलीज किया गया है आप इनके ओफिशल वेबसाइट पो जाके देख सकते हैं विकिंसिस के बात करें तो यहाँ पे जो एक्स्टेंशन ओफिसर के लिए 562 है और वहीं असिस्टेंट के लिए 1686 पत के लिए नोटिफिकेशन दिलीज किया है एजुकेशन के बात करें तो यहाँ पे एक्स्टेंशन ओफिसर के लिए 10 की रिक्वार्मेंट की गई है वहीं यहाँ पे असिस्टेंट के लिए ग्रेजूशन की रिक्वार्मेंट की गई है एज की बात करें तो extension officer के लिए जो है वो 21 से 45 साल minimum 21 साल और maximum 45 साल वहीं assistant के लिए minimum 18 और maximum 40 salary की बात करें तो इसमें जो यहां पे extension officer के लिए 40,000 पर मन्त है वहीं assistant के लिए जो salary है वो 30,500 है पर मन्त selection जो होगा वो interview basis पर रहेगा fees की बात करें तो इसमें जो fees है वो extension officer के लिए 944 है सभी category वालों के लिए और वहीं assistant के लिए जो fees है वो 826 है सभी category वालों के लिए जी तो यह थी कुछ basic detail उसके बार यह notification है आठ पेज कर जिसमें post के regarding detail name of post, number of post और pay scale के बारे में बताये गया है कैसे apply करना है क्या क्या requirement है education age से related और last date के बारे में बताये गया है, fees के बारे में यहाप बताये गया है उसके बार यहाँ पर नेम o post और क्या क्या उनके responsibility है यह इनकी official website है यहाँ पर आप poster से जुड़ी जो भी basic detail है वो आप ले सकते हैं आज के लिए इतना ही था सबी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे आज के लिए थैंक यू फॉर वोचिन